अगर आपने इस वीडियो पर क्लिक कर ही दिया है तो आज आप बिल्कुल डरिए मत, क्योंकि आज आपको आसानी से समझ में आने वाला है गति के प्रकार। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ तीन गति के प्रकार। पहला है सरल रेखीय गति, वर्तुल गति, आवर्ती गति। गाइज, वर्तुल गति को हम वृत्तीय गति भी कहते हैं, ये चीज़ आप आगे पढ़ने वाले हैं। तो गाइज आपको पता होगा गति क्या होता है। तो सिंपल शब्दों में आप याद रखिए, एक जगह से दूसरी जगह जाना किसी भी चीज़ को गति कहलाता है। ठीक है, कोई भी चीज़ अगर यहाँ से यहाँ आ गया या यहाँ से कोई भी चीज़ यहाँ आ गया तो वो हमारा गति होता है। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए समझते हैं गति के प्रकार को। गाइज आपको आसानी से दिख रहा होगा सरल रेखीय गति, जिसे इंग्लिश में कहते हैं स्ट्राइट लाइन मोशन। ओके, यहाँ पर आप एक एक चीज को ध्यान से सुनिएगा कि जब कोई वस्तु सीधी रेखा, सीधी रेखा कहने का मतलब सीधा सीधा, ओके, या वक्र रेखा। गाइज वक्र रेखा को हम इस तरह से दर्शाते हैं, यानी टेढ़ी मेढ़ी रास्ता को कहते हैं वक्र रेखा। ओके, पर गतिमान हो, यानी ऐसे ऐसे जो रास्ता है, एक सीधा गया और एक टेढ़ा मेढ़ा रास्ता है, ये दोनों पर कोई भी चीज़ आता जाता हो यानी गतिमान हो, तो इस प्रकार की जो गति होगा ना, उसको हम कहेंगे सरल रेखीय गति, या इसे रेखीय गति भी कह सकते हैं। यहाँ पर परिभाषा साफ साफ लिखा हुआ है कि जब कोई वस्तु सीधी रेखा या वक्र रेखा, यानी सीधी रेखा भी और टेढ़ी मेढ़ी रेखा भी, उस पर अगर गतिमान कोई भी वस्तु होता है तो इस प्रकार का जो भी गति होगा सरल रेखीय गति होगा। एग्जाम्पल में मैंने लिख रखा है, यहाँ पर ध्यान दीजिए। जैसे में मैंने लिख रखा है सैनिक की गति, जी हाँ, यहाँ पर देखिए सैनिक की गति और इसके बाद बंदूक से निकली गोली की गति, रेलगाड़ी की गति और कोई भी गाड़ी की गति, ये सभी के सभी सरल रेखीय गति का उदाहरण है। यहाँ पर सैनिक की गति, ये जो आपके सामने सैनिक दिख रहे हैं, ये सभी के सभी या तो सीधे सीधे जाएंगे या तो कभी न कभी मुड़ेंगे और फिर सीधे सीधे जाएंगे। तो यहाँ पर इसे आप चालू करके देख सकते हैं। एग्जाम्पल में मैंने यहाँ पर ले रखा है। अब ये सीधे सीधे तो जा रहे हैं, लेकिन कभी न कभी ये मुड़कर फिर वापस से आएंगे ही आएंगे सीधी रास्ता से। तो आप एक चीज़ ख्याल रखिएगा कि सीधी रेखा पर भी जाएंगे और थोड़ा बहुत टेढ़ भी रास्ता होगा, उस पर भी अगर कोई जाता है तो उस वस्तु को हम कहेंगे सरल रेखीय गति। क्योंकि संसार में अगर कोई भी रोड बना है तो भाई साहब सीधा सीधा नहीं है, कभी ना कभी तो वो टेढ़ टेढ़ होता ही होता है। संसार का कोई भी रोड टेढ़ा मेढ़ा होता ही होता है। तो अगर इस पर कोई गाड़ी चलेगा तो क्या आप उसे सरल रेखीय गति का उदाहरण नहीं दीजिएगा?
देना पड़ेगा आपको। जैसे ट्रेन है, यहाँ पर ट्रेन की गति है। अब ट्रेन भी जा रहा है तो भाई साहब ट्रेन भी जब जाता है तो धीरे धीरे कहीं ना कहीं इसको मुड़ना पड़ता है। यानी ये सरल रेखीय गति का उदाहरण तो है, यानी सीधे सीधे जा भी रहा है, लेकिन कभी ना कभी ये मुड़ेगा ही। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं ये मुड़ गया, तो ये भी ट्रेन जो हो गया हमारा वो सरल रेखीय गति का उदाहरण हो गया, क्योंकि अगर टेढ़ा पर भी जाएगा और सीधा पर भी जाएगा तब भी हम कहेंगे कि ये सरल रेखीय गति का उदाहरण है। तो परिभाषा में आप साफ साफ देख सकते हैं, आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। तो सरल रेखीय गति आपको आया कि नहीं आया? आप कोई भी गाड़ी ले लीजिए, यहाँ पर मैंने लिख रखा है कोई भी गाड़ी की गति, टेम्पू, ट्रक, कोई भी गाड़ी लीजिए, अगर सड़क बना है तो कहीं ना कहीं टेढ़ा मेढ़ा ज़रूर होगा। यहाँ से अगर हम बस को चालू करते हैं तो धीरे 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 जाते रहेगा और कहीं ना कहीं उसको मुड़ना ही पड़ेगा। तो बस क्या हमारा सरल रेखीय गति का उदाहरण नहीं है? जी, सरल रेखीय गति का उदाहरण है, क्योंकि वो भी टेढ़ा मेढ़ा पर चलता है और कभी ना कभी सीधा रेखा पर भी चलता है, सीधा रोड पर कभी ना कभी चलता ही चलता है। तो ये चीज़ आप आसानी से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो परिभाषा यहाँ है, अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से इसे लिखिए। तो चलिए आगे के प्रकार को हम जानते हैं। आगे का प्रकार हमारा आ जाता है वर्तुल गति, जिसे हम कहते हैं वृत्तीय गति भी, ओके, इंग्लिश में कहते हैं सर्कुलर मोशन। यहाँ पर आप एक एक चीज को ध्यान से सुनिएगा। कह रहा है कि जब कोई वस्तु एक वृत्ताकार पथ, वृत्ताकार पथ कहने का मतलब गोला होगा, ठीक है, गोला, अभी आगे मैं समझा रहा हूँ। तो वृत्ताकार पथ पर गमन करता हो तो इस प्रकार की गति को वर्तुल गति यानी वृत्तीय गति कहते हैं। यहाँ पर जैसे मैं मैंने, मैंने ले रखा है सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, आपके सामने मैंने चित्र छाप रखा है, ये है सूर्य जी, ठीक है, और ये है वृत्ताकार पथ। वृत्ताकार पथ कहने का मतलब रास्ता, ये वृत्त के आकार का ये रास्ता आपको दिख रहा है, ये वाला जो रास्ता है ना, ये वाला, ये रास्ता है वृत्ताकार। अब इस पर ये हमारे सामने है पृथ्वी, ये धीरे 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 इस पर अगर घूरेंगे तो ये हमारा क्या हो गया, वर्तुल गति, जिसे हम वृत्तीय गति भी कह सकते हैं। तो वृत्तीय गति में आपको एक चीज ख्याल रखना है कि वो पूरा पूरा गोला जो रेखा होगा, खींचा होगा, वृत्त के जैसा जो भी होगा उस पर ही घूरेगा। तो एक चीज आप आसानी से नोट कर लीजिए, ठीक है, वृत्ताकार रास्ता पर घूरेगा ही घूरेगा। जैसे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर घूरा रहा हूँ, तो ये हमारा क्या हो गया, वर्तुल गति का उदाहरण हो गया। तो आप इसे आसानी से समझ सकते हैं और इस पर कोई भी गाड़ी आप चला सकते हैं। सर्कस में आप देखते भी होंगे कोई भी गाड़ी चलता है, तो आप आसानी से वर्तुल गति समझ गए होंगे। तो चलिए आगे अब हम समझते हैं। अंतिम में जो हमारा आ जाता है वो है आवर्ती गति, या इसे और भी कहते हैं आवर्त गति। तो यहाँ पर परिभाषा आसानी से ध्यान दीजिए। सबसे पहले कि जब कोई वस्तु किसी निश्चित समय के बाद अपनी गति को दोहराए, जी हाँ, अपनी गति को दोहराए, तो इस प्रकार की गति को आवर्ती गति कहते हैं, यानी इसे आवर्त गति भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल में मैंने लिख रखा है झूला की गति और साथ ही दीवार घड़ी की लोलक की गति। तो यहाँ पर आप फोटो में देखने का प्रयास कीजिए। यहाँ पर ये जो झूला दिख रहा है, चालू करके हम दिखला रहे हैं, ये आपको यहाँ आ रहा है और यहाँ आ रहा है। इससे आपको क्या पता चल रहा है? इससे हमें ये पता चल रहा है कि ये जो झूला है यहाँ आने के बाद फिर वहाँ जा रहा है, यानी एक निश्चित समय के बाद ये अपने जगह को बार-बार दोहरा रहा है, अपने जगहिया पर बार-बार ये आ रहा है और जा रहा है। तो एक निश्चित समय के बाद यहाँ आया तो फिर वहाँ गया, फिर यहाँ आया तो फिर यहाँ गया। तो एक निश्चित समय के बाद ये अपने जगह को बार-बार दोहरा रहा है या नहीं दोहरा रहा है? ये दोहरा रहा है। तो इस प्रकार का जो भी गति होगा वो हमारा हो जाता है आवर्ती गति। तो यहाँ पर मैंने साफ-साफ लिख दिया है, वो आप इसे समझ सकते हैं, ठीक है, कि निश्चित समय के बाद अपनी गति को वो दोहराएगा, तो इस प्रकार की गति को आवर्ती गति कहते हैं, यानी आवर्त गति कहते हैं। यहाँ पर आगे है दीवार घड़ी की लोलक की गति। मेरी दी हुई जानकारी से अगर आपको कुछ भी सीख मिलता है तो आप इस वीडियो के लिए लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको नहीं समझ में आया होगा तो आप इस वीडियो के नीचे लिखकर जा सकते हैं। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।